बात क्रिकेट की करते हैं तो BCCI ने टी20 वर्ल्ड कप के लिए टीम इंडिया का ऐलान कर दिया है। रोहित शर्मा की कप्तानी में टीम इंडिया में यशस्वी जायसवाल, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, ऋषभ पंत और संजू सैमसन को टीम में जगह मिली है। पूरी खबर दे रही है मेरी सहयोगी करिश्मा सिंह।
जी बिल्कुल, BCCI ने आज एक बहुत स्ट्रॉन्ग टीम का ऐलान किया है टी20 वर्ल्ड कप के लिए जो यूएसए और वेस्ट इंडीज में होने जा रहा है। इंडियन टीम की अगर बात की जाए तो रोहित शर्मा इस टीम के कप्तान होंगे और टीम काफी एक्सपेक्टेड लाइंस पर है और दो शायद चेंजेस बड़े हम कह सकते हैं। पहला होगा ऋषभ पंत जो कि इंडियन टीम में अपनी वापसी कर रहे हैं। 2022 में सबको याद है ऋषभ पंत के साथ क्या बीती थी, उसके बाद आज इंडियन टीम में वापस आना एक बहुत अच्छा मोमेंट ऋषभ पंत के लिए ये है। उसके अलावा युजवेंद्र चहल के लिए भी बहुत एक बड़ा मोमेंट है। उन्होंने आईपीएल बहुत अच्छा खेला, इस बार बहुत विकेट्स लिए उन्होंने और इसी के लिए शायद उन्हें आज रिवॉर्ड किया जा रहा है कि वो T20 world cup team में अपनी जगह बना पाए हैं। उसके अलावा जैसा मैंने कहा एक्सपेक्टेड लाइंस पे है। बॉलिंग की अगर बात की जाए तो कुलदीप यादव टीम में है, मोहम्मद सिराज, जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह जो है वो डेथ बॉलिंग का ध्यान रखेंगे। हार्दिक पांड्या वाइस कैप्टन के तौर पर टीम में जा रहे हैं और ऋषभ पंत, संजू सैमसन दो विकेट कीपर्स हैं। आपका ओपनिंग पेयर रोहित शर्मा और यशस्वी जायसवाल का, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव भी टीम में है। ट्रैवलिंग रिजर्व्स की अगर बात की जाए तो उसमें जो है आपका शुभमन गिल है, रिंकू सिंह है, खलील अहमद है। रिंकू सिंह की कहीं ना कहीं बहुत लोगों ने उम्मीद की थी कि शायद उनको 11 में जगह मिलेगी, लेकिन वो नहीं हो पाया है। तो कहीं ना कहीं सिलेक्टर्स ने जो मीटिंग भी की उसमें काफी सोच समझ के ये टीम का चयन किया गया है और अब यही टीम जो एक भारतीय जनता का, इस देश का सपना है एक आईसीसी ट्रॉफी को उठाने का, वो पूरा करने की पूरी कोशिश करेगी, क्योंकि 2023 के वर्ल्ड कप में भी भारत को हार का सामना करना पड़ा था। तो कहीं ना कहीं उम्मीद यही की जा रही है कि ये वर्ल्ड कप भारत अपने नाम करे।
और।